सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।
PunjabCongress की, जिस पर आपको बता दें कि आज Harish Rawat ने भी एक बड़ा बयान दिया और खींचतान अभी जारी है। तमाम मसलों पर बातचीत करने के लिए हमारे सहयोगी Varun Goyal हमारे साथ जुड़ चुके हैं, सीधा उनका रुख कर लेते हैं। वरुण, एक बार फिर से Harish Rawat आए हैं इस पूरे मसले को सुलझाने। हालांकि संकेत उन्होंने दिया कि अभी सब कुछ ऑल is well नहीं है। फिलहाल इस पूरे मसले को लेकर क्या अपडेट?
देखिए, Harish Rawat ने आखिरकार वो, वो कहा जो सभी कह रहे थे, लेकिन वो मीडिया के सामने नहीं कह रहे थे। हमने भी जब जब Harish Rawat से बात की, हमने भी जब जब उनसे पूछा कि आखिर पंजाब का ये मामला कब सुलझेगा, तो उन्होंने कहा सब कुछ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कहीं गुटबाजी नहीं है, सब सही चल रहा है। लेकिन अब उनके मुंह से निकला है कि ऑल इज़ वेल नहीं है। और मतलब साफ भी है जिस तरह से, और ये बहुत बड़ी बात थी कि जब एक पार्टी का प्रभारी उस प्रदेश में जाता है तो पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष उस प्रदेश को छोड़कर राजधानी दिल्ली में आला कमान से मिलने आ जाता है। इसका मतलब साफ है कि प्रदेश प्रभारी पर बहुत ज़्यादा उन्हें भरोसा नहीं है। और इसके साथ ही वो मंत्री जो नाराज़ हो गए थे Harish Rawat से, जो Harish Rawat के पास देहरादून मिलने गए थे, उन्होंने जी अपना सवाल दोहराएं।
जी वरुण, आप अपडेट जो दे रहे थे उस उस बात पर उसको आप आगे बढ़ाइए। आप ये कह रहे थे कि अभी भी जो बात अभी तक सामने नहीं कही गई Harish Rawat की तरफ से, वो फ्रंट पर आकर उन्होंने कही है, लेकिन इसको लेकर हलचलें क्या है? कह रहे हैं कि हम फॉर्मूले की तरफ बढ़ रहे हैं, हम उस दिशा में बढ़ रहे हैं, लेकिन क्या वो फॉर्मूला है?
जी देखिए, बिल्कुल बिल्कुल मैं यही बता रहा था कि जिस तरीके से Harish Rawat ने ये बात कही है कि ऑल इज़ वेल नहीं है, और ये बात को समझना भी होगा कि जो नाराज मंत्री हैं उन्होंने Harish Rawat से मिल, मिलने वो मिले भी नहीं, और प्रदेश अध्यक्ष जो है Navjot singh sidhu वो दिल्ली आ गए आला कमान से मिलने, हालांकि आला कमान से उन्हें मुलाकात का वक्त नहीं मिला और उन्हें बैरंग वापस लौटना पड़ा। तो ये कांग्रेस में जो गुटबाजी है वो लगातार चल रही है, इसके अंदर कहीं भी अभी ये मामला सुलझता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। और जिस तरीके से Harish Rawat के बयान आते रहे, उन्होंने देहरादून में कुछ कहा, दिल्ली में कुछ कहा, चंडीगढ़ में कुछ कहा, उसको लेकर एक पसोपेश की स्थिति बनती रही। और सबसे बड़ी बात थी कि जिस तरीके से जो Navjot singh sidhu का एक गुट जिसे हम कह सकते हैं, आ, उनके उनका जो तेवर थे उसको लेकर के आला कमान भी असहज है।
हम्म।
और जब प्रदेश प्रभारी चंडीगढ़ में हो या पंजाब में हो और पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष दिल्ली आला कमान से मिलने आ जाएं तो आला कमान के लिए ये अनकंफर्टेबल सिचुएशन हो गई।
हम्म।
इसीलिए माना जा रहा है कि उन्हें वो टाइम नहीं मिला मिलने का जो वो चाहते थे और इसलिए उन्हें वापस पटियाला लौटना पड़ा।
हम्म।
लेकिन अभी जो पंजाब की राजनीति है उसमें ये साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि इस तरह की बातें, हालांकि कैबिनेट रीशफल की बातें थी, लेकिन आ, कैप्टन अमरिंदर सिंह के जो मीडिया सलाहकार हैं उन्होंने साफ तौर पर कहा कि ऐसी कोई बात ही नहीं हुई। उसके बाद Harish Rawat ने भी इस बात को दोहराया कि ऐसी कोई बात नहीं हुई है, आ, कहीं से भी कैबिनेट रीशफल की बात नहीं है। लेकिन कुल मिलाकर के जो विवाद हैं वो सुलझ नहीं रहे हैं, वो कब सुलझेंगे और इस पार्टी चुनाव में कैसे उतरेगी जब संगठन और सरकार के बीच में तालमेल नहीं होगा, समन्वय नहीं होगा।
बिल्कुल।
और पार्टी को लग रहा था कि Navjot singh sidhu को अध्यक्ष बनाने के बाद ये मामला सुलझ जाएगा, लेकिन उसके बाद जो उन्होंने सलाहकार बनाए, उनके सलाहकार के जो विवादित फेसबुक पोस्ट सामने आए, उससे पार्टी के अंदर खलबली मची।
हम्म।
आला कमान तक के बड़े जो नेता हैं उनको इस मामले में हस्तक्षेप करना पड़ा, सलाहकार हटाए गए। फिर Navjot singh sidhu ने कहा वो ईंट से ईंट बजा देंगे। तो कुल मिलाकर जो है ये मामला सुलझा नहीं है। और उसके बाद Harish Rawat जो बात कर रहे हैं, उन्होंने ये कहा कि कैप्टन अमरिंदर सिंह अच्छा काम कर रहे हैं, उन्होंने सरकार की, की तारीफ की, काम की तारीफ की।
हाँ वरुण, मैं इसी सवाल पर आना चाह रही थी कि इस वक्त Harish Rawat ने एक बार फिर से प्रशंसा की मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की, कह रहे हैं कि कुछ ऐसे शानदार काम किए गए जिन पर चर्चा नहीं की गई।
उन्होंने ये भी कहा कि
तो इस, इस ये जो प्रशंसा है इसके भी क्या अलग मायने निकाले जाएं इस वक्त की जो सिचुएशन है उसमें?
देखिए दो तीन बातें हैं। सबसे बड़ी बात तो ये है कि जिस तरीके से एक डिनर डिप्लोमेसी हुई थी उसमें 50 से ज़्यादा विधायक, मंत्रियों को मिला दें तो ये संख्या 60 के आसपास पहुंच जाती है। आठ सांसद वो उस डिनर में आए थे और उसके बाद ये पता लग गया था कि किसका पलड़ा भारी है, असली कैप्टन कौन है, पिच पे कौन खेल रहा है। दूसरी बड़ी बात यह थी कि जिस तरीके से जो Navjot singh sidhu के सलाहकारों के बयान थे, चाहे वो प्यारे लाल गर्ग हों चाहे मलविंदर सिंह माली हों, उसने अपने आप में उन्हें बैकफुट पर रख दिया और पार्टी के अंदर ही आवाज़ें उठने लगी। तो कुल मिलाकर ये बात है कि अभी हम ये कह सकते हैं कि और जिस तरह से Harish Rawat ने कहा कि कैप्टन अमरिंदर सिंह के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा, उन्होंने जिस तरह से काम की तारीफ की है वो संकेत साफ दे रहे हैं। ऐसे में Navjot singh sidhu गुट जो है उसकी बेचैनी थोड़ी बढ़ी हुई है।